यामी गौतम ने बॉलीवुड के काले सच से कराया रूबरू, छोड़ देना चाहती थी इंडस्ट्री। दस साल बाद छलका अभिनेत्री यामी गौतम का दर्द, खुद सुनाया किस्सा। अभिनेत्री यामी गौतम के साथ ऐसा क्या हुआ कि बॉलीवुड छोड़ने का बना लिया था मन। यामी ने साल 2012 में विक्की डोनर मूवी से अपने फिल्मी करियर की की थी शुरुआत। अभिनेत्री यामी गौतम पिछले 10 सालों में अपनी खास पहचान बना चुकी हैं। बॉलीवुड में उन्होंने कई सारी हिट फ़िल्में दी, जिसमें वरुण धवन के साथ बदलापुर और शाहिद कपूर के साथ बत्ती गुल मीटर चालू मूवी शामिल है। यामी गौतम एक बेहतरीन एक्ट्रेस हैं। उन्होंने अपने दम पर बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक अलग पहचान बनाई है। साल 2012 में विकी डोनर मूवी से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाली यामी ने बॉलीवुड के काले सच से पर्दा हटाया है। इस रिपोर्ट में हम आपको बताएँगे कि यामी गौतम के साथ बॉलीवुड इंडस्ट्री में ऐसा क्या हुआ था, जिस वजह से वो बॉलीवुड इंडस्ट्री छोड़ना चाहती थी। हाल ही में दिए गए इंटरव्यू में यामी ने अपने स्ट्रगल के दौर के किस्से सुनाए। साथ ही बॉलीवुड में कास्टिंग को लेकर होने वाले गड़बड़ सिस्टम की भी पोल खोली। इतना ही नहीं, यामी गौतम ने अवार्ड शो के बारे में भी सच्चाई बताते हुए विश्वसनीयता पर सवाल खड़े किए। बीते साल यामी ने शानदार फ़िल्में की और ओटीटी प्लेटफॉर्म पर छाई रही। बॉलीवुड बबल को दिए गए इंटरव्यू में यामी ने बताया कि एक दौर ऐसा भी आया जब उन्होंने इंडस्ट्री छोड़ने का मन बना लिया। यामी ने कहा कि यहाँ सिर्फ़ दिखावे को महत्व दिया जाता है, साथ ही यहाँ मौके को लेकर भी कश्मकश रहती है। मौके मिलने को लेकर यहाँ कास्टिंग सिस्टम सभी के साथ एक जैसा बर्ताव नहीं करता। यामी ने इंटरव्यू में कहा कि मैं कोई मुहिम शुरू नहीं कर रही, लेकिन हर किसी के करियर में एक ऐसा दौर आता है जब कई चीज़ें आपको बुरी लगती हैं, लेकिन आप इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। अपने करियर के स्टार्टिंग में मुझे भी इस सच का सामना करना पड़ा। यामी ने बताया कि अवार्ड फ़ंक्शंस के भी यही हाल रहते हैं। अगर आप लीड रोल में भी हैं और फ़ेमस नहीं है तो आपको इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया जाता। अभी मुझे हर जगह बुलाया जाता है, लेकिन मैं उन दिनों की बात कर रही हूँ जब मैं अपनी पहचान बनाने की मशक्कत कर रही थी। यामी गौतम ने कहा कि मैं इंडस्ट्री में दस साल से भी ज़्यादा समय से एक्टिव हूँ। मेरे पास कोई बड़ी पीआर टीम नहीं है। मैं कई प्रोड्यूसर्स से मिलती हूँ जो कहते हैं कि आप अपने पीआर पर ध्यान दो। हिट लिस्ट में शामिल होने के लिए ये सब करना पड़ता है। जब आप एक स्टार हैं तो आपके आगे पीछे लोग दौड़ते हैं। पेपराजी आपकी फ़ोटो क्लिक करना चाहती हैं। इसके पीछे एक बड़ी पीआर टीम काम करती है। मैं इन सब में विश्वास नहीं रखती। आखिर लोगों को फ़िल्में देखनी है। यही कारण है कि अब मैं सिर्फ़ अच्छा काम करना चाहती हूँ। फ़िल्म बाला के पहले यामी इंडस्ट्री को छोड़ना चाहती थी। यामी ने बताया कि वो अपने काम के बदले पहचान हासिल नहीं कर पा रही थी, इसलिए उन्होंने इंडस्ट्री छोड़ने का मन बना लिया था। यामी गौतम ने पिछले बारह सालों में कई सारी हिट फ़िल्में दी। यामी गौतम ने वरुण धवन के साथ फ़िल्म बदलापुर में शानदार अभिनय किया था, जिसको आज भी लोग याद करते हैं। शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह मूवी में भी नज़र आई थी। इस मूवी को दुनिया भर में खूब सराहा गया। यामी गौतम की शानदार अभिनय को लोगों ने खूब सराहा था और जमकर तारीफ़ की थी। इस फ़िल्म के कई सारे डायलॉग भी सुपर हिट हुए थे। इस समय अभिनेत्री यामी गौतम कई सारे वेब सीरीज़ के लिए काम कर रही हैं। हाल ही में उनकी एक वेब सीरीज़ रिलीज़ की गई, जो चर्चा का विषय बनी हुई है। फ़िलहाल यामी गौतम अपने करियर पर फोकस करना चाहती हैं। इन बारह सालों में उन्होंने जो नाम और शोहरत कमाई, उसे और आगे तक ले जाना चाहती हैं।